नमस्ते अब सब कैसे है आज मैंने आप लोगों के लिए गवाभा के एक टेस्टी बहुत टेस्टी रेसिपी लाया हूं हमारी बेंगली में इससे प्यारा बोलती है तो चलिए इससे इसका चाड़ बनाती है इतना सारा गवाभा कुन खाएगा ये टनी थड़ा साब कर लेती तो पंगली में इससे प्यारा मक्ता बोलती है तो अब लोग आपना ख समय क्या बोलती है औो रेसिपी देख कर बाद में बता देना है कमेंट बक्स में लिख कर, फिलाल तो देखते रहिए मेरा एए रेसिपी बिना स्किप करके देखते रहिए, बहुत इजी है, इल्दी भी है और टेस्टी भी है, सबसे पहले एक गभाब को लेकर एक ग्रेटर से ग्रेट कर लेदि, थोड़ा मटे मटे करके ग्रेट करना है, यह देखिए, ऐसे थोड़ा माटमाटि करके ग्रेट करना है नहीं, तो थोड़ा मतलब ज्यादा मेसी हो जाएगा, और यह बीजा का पट रख देती हूं, किसी किसी को प्यारा का बीजा बहुत अच्छा लगता है, तो खा भी सकते है, मैं तो बीजा का पट भी खा लूँग करके काट लूँगी, देखते रहे हैं, तो में हो जाएगा, एक साथ में दो तीन गौवा ऐसे खा सकते हैं, चाट बना दिया तो, अभी बारिस का सीजिन है, कभी-कभी गौवा में किडा बगरा रहता है, तो ध्यान से थोड़ा चेक करना है, मैंने टोटेल तीन गौवा यूज किया, दो गौवा खो छोटा-चोटा करके कट लिया, और कट लिया, यह हरा धिन्या के पत्ती और एक हरी मिल्ची को छोटा-चोटा करके, और एक बड़ा सा बाउल ले लिया, इसमें सारे कटे हुआ गौवा खो डाल दूँगी, देखते रहे हैं, कैसे बनाती हो, पेयारा माखा, हाँ गवावे चाटी भी बलती है ना इसे, सारे कटे हुआ गवावा को दे दिया, आब इसमें दे दूंगी, एक चमच कासंदी, कासंदी देने से परले इसे थड़ा ज्ञाग लेती हूं, एहे कासंदी, कासंदी कोई भी किराना का दुकान में मिल जाएगा आसानी से, मैं आंदाज से एक चमच जैसा कासंदी दे दिया, इसके बाद इसमें दे देती हूं थोड़ा सा काला नमक, इसमें काला नमक की देना है, क्योंकि कोई भी चाट में काला नमक अच्छा लगता है, प्लेन नमक से, और दे देती हूं एक चमच अलिव आयल, में चाटका टेस्ट दुगना हो जाते है मतलब बहुत है टेस्ट ही लगता है और देदेते हूँ थोड़ी सी खारी मिर्चि हम लोग जादा तिखा नहीं घाते और एक कटवर हारा धेनियां के पत देदेदे थोड़ी सी चीली फ्लेक्स देदे ते हूँ इसके बाद दे देती हूँ वो ग्रेट किया हुआ ग्वाभा को आधा निम्बू निचड़के इसका रस भी दे दिया एक खट्टा में क्या तिक्खा बहुत अच्छा लगेगा बहुत है टेस्टी वनेगा यह अब लोग के ऐसे करके बना के तो देखिए एक बार यह प्यार अब इसमें दे दिया थोड़ा सा वुना हुआ जीरा का पाड़र और दे दिया लाल मिर्ची के पाड़र आपको सहें नहीं होता है तो मत दी जिएगा जैसा पसंद है ऐसा ही दे दी जिएगा घार में ही तो खाना है तो घर का समगरी से बना सकते है ऐसे करके बहुत है टेस्टी लगेगा सब कुछ एक चमच की मदद से अच्छी से मिक्स कर दिया यह देखिए कितना अच्छा लग रहा है दिखने में भी अच्छा लग रहा है लग रहा है ना टेस्टी तो एक खाके में बताती हूं कैसा है अगर नमक मिर्ची थोड़ा सा काम हूआ तो डाल दूझे इसलिए पहले टेस्ट करके देखना चाहिए कि टेस्टी तो बहुत होआ है लेकिन फिर भी थोड़ा सा चाण मसाला डाल देती हूं और टेस्टी हो जाएगा इसलिए इसका नम चाठ मसाला है तो चाठ में तो थोड़ा डालना ही चाहिए और यह ब्लेक प्रेपर का पाउडर इसे भी थोड़ा सा डाल देती हैं बैस सब कुछ तो दे दिया अब इसे कोन हराएगा टेस्ट में मिक्स कर देती हूं इसके बाद प्लेटिंग कर दोंगे अ अब देखे में प्लेटिंग कर देती हूं इससे अच्छी से प्लेटिंग कर दिया उपर से दे दिया थोड़ा सा वो ग्रेट किया हुआ गवावा को जो पहले ग्रेट करके रखे थे और दे देती हूं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स देखने में भी अच्छा लगेगा और ख के मान हो रहा है ना बनाने के तो तो रेडी हो गिया गौवा अचार रेसिपी अच्छा लगे तो लाइक करना ना भूलिए आज के लिए ब्यास इतना है जो लोग नाया है सब्सक्रेब कर लिजिए प्लीज क्योंकि आगला वीडियो सबसे पहले आपका पास आजाएगी और इतना टाइम मुझे देने के लिए थैंक यू